दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि CP plus के DVR का पासवर्ड कैसे रीसेट किया जाता है। अगर आपको CP plus के DVR का पासवर्ड पता है और आपको पासवर्ड चेंज करना है, उसका तो प्रोसेस मैंने अपने चैनल की वीडियो में डाल रखा है। अगर आपके पास कस्टमर केयर का सपोर्ट नहीं चाहिए, उसके बिना भी अगर आपको अगर DVR का पासवर्ड या NVR का पासवर्ड रिसेट करना है, जंपर वायर के थ्रू उसको कैसे करना है, उसकी वीडियो भी चैनल पे अवेलेबल है। बट आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास DVR का पासवर्ड नहीं पता, आप उसे भूल गए हैं, तो आप उस DVR के पासवर्ड या NVR के पासवर्ड को कैसे रीसेट कर सकते हैं, उसका कंप्लीट प्रोसेस मैं आज की वीडियो में बताऊंगा। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अवनीश सिंह और आप देख रहे हैं Gadget Gurukul. इस तरह की इन्फॉर्मेटिव और टेक्निकल वीडियो मैं बनाता रहता हूं। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, सबसे पहले आ, मैंने एक CP plus का DVR ले लिया है जिसका पासवर्ड हमें नहीं पता है, वो मैंने अपने डिस्प्ले से कनेक्ट कर लिया है। तो हम कैसे इस प्रोसेस करेंगे DVR के पासवर्ड को रीसेट करने का और उसको बदलने का, उस सारे कंप्लीट प्रोसेस को करते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं DVR की स्क्रीन पर। तो दोस्तों, अब हम आ गए हैं DVR के डिस्प्ले पर और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर हमें पासवर्ड नहीं पता तो क्या करना है। तो सबसे पहले हमें तो ये कुछ भी नहीं पता, ना पैटर्न पता है, ना ही इसका पासवर्ड पता है। तो हम फॉरवर्ड पैटर्न कर लेते हैं। यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा, यहाँ पे फॉरवर्ड पासवर्ड, तो हमें यहाँ पर फॉरवर्ड पासवर्ड पे जाना है। ये देखिए, अब यहाँ पर एक ऑप्शन आ गया ईमेल। तो यहाँ पर हम जो भी ईमेल डालेंगे उस ईमेल आईडी पर हमारा जो भी एक कोड होता है, जो सिक्योरिटी कोड आएगा, वो कोड हमारे उस ईमेल आईडी पर आएगा। तो हमें यहाँ पर एक ईमेल आईडी एंटर करनी है जिस पर वो कोड आए, ठीक है। तो हम यहाँ पर एक ईमेल आईडी एंटर करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ मैंने ईमेल आईडी एंटर कर दी है। अब यहाँ पर आप देखिए नीचे आ रहा है नेक्स्ट का ऑप्शन, यहाँ हम नेक्स्ट पे जाते हैं। नेक्स्ट क्लिक किया। To reset password we require your email device MAC address and device serial number. तो ये हमारे पास है, हम इसको एग्री कर देते हैं। एग्री कर दिया। अब ये देखिए यहाँ पर ये पूछ रहा है कि भाई यहाँ पे ये सीरियल नंबर, ये क्यूआर कोड है और यहाँ पर ये प्रोसेस है। ईमेल आईडी हमारी यहाँ पर मेंशन है। अब जो है हम अपने मोबाइल पे जाएंगे और वहाँ जीसी मोब ऐप डाउनलोड करेंगे। अगर आपके पास डाउनलोड नहीं है तो मोबाइल पे सी मोब की एक एप्लीकेशन है CP plus की, उसको डाउनलोड करेंगे। उस एप्लीकेशन के थ्रू अब हम इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे और हमारी ईमेल आईडी पर एक कोड आएगा। उस कोड को एंटर करने के बाद ये हमसे कहेगा कि आप अपने पासवर्ड को नया बना सकते हैं। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हम उसको मोबाइल पे कैसे एक्सेस करना है और जीसी मोब ऐप के थ्रू उसको कैसे एक्टिवेट करना है।
तो दोस्तों ये मैंने अपने मोबाइल पे जी सी मोब एप्लीकेशन डाउनलोड कर ली है। अब मैं इसे ओपन करता हूँ। ये मैंने जी सी मोबाइल ओपन किया, ठीक है। ये इस तरीके से आएगा। अब यहाँ पे देखिए आप ये जो लेफ़्ट साइड में तीन डॉट्स हैं, यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर आ गए। यहाँ पे हमें आना है मोर पे। ये मैंने मोर पे क्लिक कर लिया। अब यहाँ पर देखिए रीसेट डिवाइस पासवर्ड आ रहा है, तो यहाँ पे रीसेट डिवाइस पासवर्ड पे आते हैं, ठीक है। अब ये कह रहा है ओके, इसको ओके करते हैं। अब ये देखिए कह रहा है कि स्कैन the QR code, जो मैंने आपको क्यूआर कोड दिखाया था, अब ये उसको स्कैन करने के लिए कह रहा है। तो हम इस क्यूआर कोड से इसको स्कैन कर लेते हैं। ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे स्कैन किया, ये देखिए स्कैन हो गया, प्लीज़ वेट, और ये देखिए स्कैन हो गया, सक्सेसफुली कनेक्टेड। और ये इसमें ये मैसेज आ गया कि अब ये एक पासकोड आपकी ईमेल आईडी पर आ चुका है। अब हम ईमेल आईडी देखते हैं और उसमें ये पासवर्ड आ गया और उस एक सिक्योरिटी कोड आया होगा, उस सिक्योरिटी कोड को यहाँ पे हम एंटर करेंगे। देखिए यहाँ पर हम एक सिक्योरिटी कोड एंटर करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, और उस एंटर करने के बाद ये हमसे बोलेगा कि डीवीआर के पासवर्ड को रीसेट करने के लिए। तो हम अपने ईमेल आईडी से पहले वो सिक्योरिटी कोड ले लेते हैं। तो अब ये मैं अपने मेल पे जाता हूँ और वहाँ देखता हूँ कि क्या सिक्योरिटी कोड आया है। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे एक आ गया है, इसको हम ओपन करते हैं। तो दोस्तों ये आ गया है हमारे पास एक सिक्योरिटी कोड, जो आप देख सकते हैं कि this security code of serial number is C B C two A A A three. अब मुझे ये सिक्योरिटी कोड हमारे डीवीआर में जहाँ पे हमने ये सारा एंटर किया है वो सिक्योरिटी कोड में एंटर करना है, और वहाँ से ये सारा प्रोसेस हमें बताएगा कि फिर आप नया पासवर्ड जो भी जनरेट करना है आपको वो कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो अब हम ये सेम पासवर्ड जो हमारा सिक्योरिटी कोड आया है ये हम एंटर करते हैं अपने डीवीआर पे। तो चलते हैं डिस्प्ले पे। तो दोस्तों अब हम आए गए हैं डिस्प्ले पर, और मैं ये जो हमारे मोबाइल पे कोड आया है सिक्योरिटी कोड मैं एंटर कर रहा हूँ। ये आया है C B C two triple A और थ्री, ठीक है। अब हम इसे नेक्स्ट करते हैं। अब ये देखिए यहाँ पर इसने कहा है reset the password of admin. अब यहाँ पर हम जो भी नया पासवर्ड डालेंगे वो पासवर्ड यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अब ये password must be eight to thirty two characters including at least two of the following categories, numbers, upper case letters and lower case letter and special characters. आप चाहे तीन कोई भी कॉम्बिनेशन ले सकते हैं, एक न्यूमेरिक, अल्फ़ाबेट और स्पेशल। तो मैं CCTV ये स्मॉल में ही रखता हूँ, एट द रेट यहाँ पे डालता हूँ थ्री टू वन, ये इसको एक्सेप्ट कर लेगा। C C T V at the rate three two one और यहाँ हम ओके करते हैं। ऑपरेशन सक्सीडेड, मतलब ये हमारा जो भी पासवर्ड है वो रीसेट हो गया है और ये सक्सेसफुल हो गया है। इसे हम ओके करते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे हम इसको पासवर्ड को एंटर करते हैं, C C T V at the rate three two one और यहाँ ओके करते हैं और ये देखिए हमारा ये DVR ओपन हो गया है। तो दोस्तों ये देखिए अब कितना ही सिंपल प्रोसेस है। आप सिर्फ एक जी सी मोब एप्लीकेशन अपने मोबाइल में डाउनलोड करें और आप बहुत आसानी से अपने DVR के या एनवीआर के पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं बिना कस्टमर केयर को इन्वॉल्व किए हुए। आपको वहाँ पे कस्टमर केयर की लंबी लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है फ़ोन की, कई बार वो 10-15 मिनट 20 मिनट भी लगा देते हैं, आपको उनसे बात करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप बहुत सिंपल तरीके से अपने आप भी इसके थ्रू, इस प्रोसेस के थ्रू अपने DVR और एनवीआर के पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था कंप्लीट प्रोसेस ये जानने का कि CP plus के DVR या एनवीआर का पासवर्ड कैसे रीसेट किया जाता है। अगर आपकी इस वीडियो से रिलेटेड या इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट करें, या इसमें कोई डाउट रह गया हो तो आप प्लीज़ कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। उम्मीद है कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू ये बता पाया हूँगा कि CP plus के DVR और एनवीआर का पासवर्ड रिसेट करने का क्या सही और आसान तरीका है। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट करें, या CCTV से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा और कोशिश करूँगा कि इस टॉपिक पे अगली वीडियो ज़रूर बनाऊँ। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद दोस्तों।